कोरोना का बाप। कंपाउंडर, ए कंपाउंडर, कंपाउंडर, ए कंपाउंडर, अभी आया। क्या हुआ, सुबह सुबह से इतना आवाज क्यों कर रहे हो आप? मैं तुमसे जो भी कहता हूँ तुम उसका जवाब क्यों नहीं देते हो? अरे तुमको मैंने क्यों रख लिया? मुझे समझ नहीं आता कि मैं तुमसे क्या कहूँ, हमेशा तुम्हारा नाम भूल जाता हूँ। अरे सर, आप तो मुझे कुछ भी कह सकते हैं, अबलू डब्लू बबलू कुछ भी। ठीक है मेरी मर्जी, मैं जो कहूँ। तुम तो ये बताओ कि मैंने तुम्हें जो काम दिया था पंपलेट बांटने का, वो तुमने किया? हाँ, मैंने तो वो सर्कुलेट कर दिया। तो अभी तक कोई मेरे क्लिनिक क्यों नहीं आया है? सब आपकी तरह मूर्ख थोड़ी हैं जो बीमारी से पहले इलाज कराएं। क्या कहा? अरे आप तो मूर्ख जैसी बातें करते हो। गैस पर अभी खाना रखा नहीं, चावल पके नहीं, और आप कहते हो लाओ खाना लाओ।
डॉक्टर साहब, तीन दिन हो गए हैं, मेरा पेट काफी खराब है, सिर में भी बहुत दर्द है। मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं मेरे शरीर को कोरोना तो नहीं लग गया है। अब क्या होगा डॉक्टर साहब?
अरे इससे मत डरो, मैंने तुम्हारे लिए गोली लिखी है। सुबह, दोपहर, शाम और रात में चार टाइम दो दो गोलियां लो और कोरोना को जड़ से खत्म कर दो। ये लो अपना बिल और बाहर पेमेंट करके अपनी दवाइयाँ ले लो। ये क्या सर, आपने तो उसको फ्री में ही अपनी दवाई बता दी। देखो डॉक्टर मैं हूँ, उसने क्या कहा था, उसके पेट में दर्द है, मैंने तो उसको एक सादी पेट दर्द की दवा दी है। अच्छा, आपने सही किया सर, लेकिन हर बार बस वही दो गोलियां। <laughs> हर बार आप वही दो गोलियां देंगे तो आपका राज खुल जाएगा। कोरोना तो जब भागेगा सो भागेगा, लेकिन आपको जरूर भागना पड़ेगा। <laughs>
सर मेरे लिए अ, मेरे लिए
हाँ, क्या चाहिए तुम्हें?
मुझे तो बहुत सारा अ,
मुझे बताओ तो सही कि तुम्हें हुआ क्या है।
मुझे कुछ अरे मुझे कुछ हो रहा है।
अरे खुल के बताओ मेरे भैया, क्या हुआ?
नहीं नहीं, कुछ नहीं हुआ।
अरे मुझे क्यों टेंशन दे रहे हो यार, जल्दी बताओ क्या हुआ।
नहीं, अब तो कुछ नहीं हुआ सर।
अरे हेलो, यदि आपके पास कहने को कुछ नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, तो यहाँ से चले जाओ।
ओ भाई, मैं यहाँ डॉक्टर साहब से बात कर रहा हूँ, तुम हमारे बीच में क्यों घुस रहे हो आके?
ओ भाई, मुझे अपनी समस्या बताओ, मैं तुम्हारा जरूर इलाज करूंगा।
अरे डॉक्टर साहब, मैं तो आपका पंपलेट देख के आया हूँ, मेरा दिल बहुत धड़क रहा है।
अरे मुझे बताओ तुम्हारे दिल में क्या समस्या है?
क्या बताऊं साहब, तीन दिन हो गए, ये दिल तो जोर जोर से धड़क रहा है।
ये लो, ये टैबलेट एक हफ्ते तक लेना, ठीक हो जाओगे।
पक्का है सर, ये ठीक हो जाएगा?
हाँ हो जाएगा। हे भगवान, ये पागल मरीज तो मेरा दिमाग खराब कर देते हैं। <laughs> ये मरीज आपसे ज्यादा पागल तो नहीं लगते?
डॉक्टर साहब, आप तो मुझे बस कोरोना से बचने के उपाय बताएं, मैं आपको मनचाही फीस दूंगा।
मैं आपको कम खर्चे वाला एक बढ़िया सा इलाज बताता हूँ, ठीक है?
ओके सर, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगा।
आप तो सुबह से लेकर शाम तक बस सूरज के सामने बैठ जाना, कोरोना आएगा तो जल जाएगा।
ठीक है सर, मैं यही करूंगा। धन्यवाद आपका।
ये क्या सर, पूरे दिन धूप में रहने से तो कोरोना तो नहीं, वो बेचारा जल जाएगा।
हाँ?
मैं अब आपके साथ और काम नहीं कर सकता, आपके पास कोई इलाज नहीं है। अगर उन्हें कुछ हो गया तो क्या जवाबदारी होगी? मैं तो चला, नमस्ते।
एक लड़के का अपहरण कर दस लाख की मांग करने वाला अपहरणकर्ता छी। महिला के गले में दस पाउंड सोने की चेन छीने ठग, छी छी छी। शांति नगर में आधी रात को हुई डकैती, छी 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 छी। इन अखबारों को पढ़ने और बीपी बढ़ने के बजाय घर जाकर रामकोटी लिखना बेहतर है।
मास्टर जी क्या कह जा रहे हो? आओ बैठो, बात करते हैं।
मास्टर जी, मुझे याद है कि कोई मुझसे पहले ये कहता था, क्या हम पहले कभी मिले हैं? हालांकि यहाँ रहकर और अखबार में खबर पढ़ने मेरे बस की बात नहीं।
असल में खबर क्या है मास्टर जी?
यदि आप कोई अखबार देखते हैं तो पहले पन्ने पर अपराध की खबर है, एक और अपहरण, दूसरी ओर हत्या। क्या यह सही है? कहाँ से पैदा होते हैं ये सब लोग जो कीटाणु समाज पर कब्जा कर चुके हैं? उन्हें जैसे ही मिलते हैं बिल्कुल गोली मार देना चाहिए, खड़े खड़े फांसी पर बिल्कुल लटका देना चाहिए।
अरे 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 अरे, कितनी गलत सोच रहे हैं आप मास्टर जी। कीट नहीं है, बहुत अच्छे कीड़े हैं। महान लोग जो अधिक से अधिक रोजगार देते हैं।
क्या क्या मैं पागल जैसा दिखता हूँ?
चलो बैठकर शांति से बातें करें। इस शहर में करीब दस हजार पुलिसकर्मी हैं। उन दोनों को काम कौन देता है मास्टर जी?
कौन देगा? सरकार दे रहा है।
पुलिस को सरकार क्या कहती है? ऐसे चोरों को पकड़ने की ही ना। सोचिए, अगर ये चोर ना होते तो पुलिस का क्या होता? जरा सोचिए मास्टर जी। अदालतें किश्तें लगाती है ये निर्धारित करने के लिए कि क्या पकड़े गए चोर चोरी की भी है। हाँ, उन अदालतों में काम करने वाले कर्मचारी इन सब के जीने के लिए चोर होने चाहिए ना। चोरों को सजा मिले तो जेल में डालेंगे ना।
हमारे चोर है जो उस जेल में काम करने वाले कर्मचारियों को खाना खिलाते हैं। केवल इतना ही नहीं, इनके अलावा कई लोगों को नौकरी की सुरक्षा,
उनकी परिवारों की जरूरतें, विलासिता को पूरा करने वाले चोर नहीं तो और कौन है बताइए?
मास्टर जी ने चोरों के वजह से सीसीटीवी कैमरा की कंपनी सीसीटीवी कैमरे उगाए हैं, नहीं तो उनके धंधे का क्या होता, लाखों करोड़ों का नुकसान। अगर आसानी से चड्डी गिरोह को पकड़ लेते तो पालक पक्ष और विरोधी पक्ष के लिए क्या विषय है, जरा सोच के देखिए मास्टर जी। कई लोगों को रोजगार प्रदान करने वाले ऐसे सम्मानित चोरों को पकड़कर उनके गेंद किट और गोबर के कीड़े कहने के अलावा बाकियों को अच्छा गंजा कहना आपकी गलती है।
अच्छा गंजा, ये मैंने ऐसे पहले कभी नहीं सुना है।
<laughs>
अरे अच्छा गंजा,
कोई मुझसे कर्ज लेकर भाग रहा है, मैं उसे ऐसे पकड़ने के लिए विग लगाकर जा रहा हूँ। अच्छा ठीक है, मैं चलता हूँ मास्टर जी।
हाय, I am बालू। आप सब सुबह उठकर ब्रश करते ही पीते हैं दूध, पर मैं सबसे अलग हूँ और पीता हूँ बादाम दूध। <laughs> मैं एसपी बालू को पसंद करता हूँ। आप सबके लिए मैं गाना गाऊंगा। मेरा गाना पसंद आने पर लाइक करो और आपके सुंदर कमेंट्स को पोस्ट करो। देखा आपने कितने अच्छे कमेंट आए हैं। हमारे कंपनी में काम करो, नहीं हमारे कंपनी में काम करो कहते हुए बड़े बड़े एमएनसी कंपनियों से ऑफर के बड़े बड़े लेटर भेज रहे हैं। वो अपॉइंटमेंट लेटर्स नहीं है, इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर्स है भैया। जब भी तुमने फेस किया है फेस पर लात मार दिया है ना। अब मुझे क्या बताना है, लगता है मेरे बारे में आपको अच्छी तरह से पता है। तो जॉब निल, पर्सनल, लवर निल, ऐसे वक्त में हमें बचने वाला एक बकरा मिल जाए तो मजा आ जाए। अरे मामा, मेरा बाइक रिपेयर में है, जल्दी से तुम अपना बाइक एक बार दे दो ना। बाइक ही तो है, ले लो। हे, दोस्त मांगने की जरूरत नहीं, छीन लेना चाहिए। वैसे कहाँ जाना है ये तो बताया नहीं। बस स्टॉप के पास लवर वेटिंग मामा, अभी अभी बस से उतरी है। क्या लवर के पास ऐसे गाड़ी लेकर जाओगे? क्यों, क्या हुआ मामा? तुम देखो तो बहुत सुंदर से तैयार हुए हो, पर गाड़ी को देखो धूल में सना हुआ है। ये गाड़ी लेकर जाओगे तो तुम्हारे लवर क्या समझेंगे भाई? मतलब क्या समझेगी? यही कि तुम्हें अपने ऊपर जो श्रद्धा है वो गाड़ी पर नहीं है। एक मिनट, गाड़ी धोकर देता हूँ। अरे मामा टाइम नहीं है, मैं धोकर दे दूंगा, रुको। फैंसी नंबर है।
अरे तुम अपने गाड़ी को तो फोम से धोते हो, मेरे गाड़ी को कम से कम शैम्पू भी नहीं करोगे? हाँ, ऐसे ही हो और ऊपर से दोस्त कहते हो। हम्म, क्या सत्ती पांडु, तुम्हारा लवर हिंदी सिनेमा की हीरोइन लगती है क्या? मैंने भी कहा देखा, फेसबुक लव है। जब तक मिलेंगे नहीं तब तक एक दूसरे को नहीं देखने का फैसला किया था मैंने। अरे तो प्रेम पत्र सिनेमा है, एक दूसरे को देखे बिना बहुत अच्छा काम किया है। हम्म, अब मैं निकलूंगा। अरे रे, कहना भूल गया, गाड़ी में पेट्रोल नहीं है। पेट्रोल नहीं है? तुम क्या तकलीफ उठाओगे, मैं जाकर पेट्रोल भरवाऊंगा। मामा भाई चला जाऊंगा। अरे मामा, लिए जाते ही मेरा लवर ने कॉल किया है कि वो सिटी में आई है। मेरी लवर आ गई, देर मत करो और अपनी लवर के पास जाओ। ये बड़े लोग हैं ना, वे हमारे प्यार को समझते नहीं हैं, ऊपर से हमें अलग करने की कोशिश करते रहते हैं। क्या हुआ, तुम्हारा लवर कहाँ है? वो वहां नहीं है मामा, वहां वेट करके चली गई लगता है। क्यों ऐसे देख रहे हो जैसे तुम्हारे लवर को मैंने मार दिया? एक बार अपने लवर को फोन करो।
The subscriber is currently switched off.
गुस्से से फोन भी स्विच ऑफ कर दिया है मामा। अरे सत्ती पंडू, दो सीख दूंगा, सुनो। हाँ, बोलो मामा। पहला, हमें किसी को देखे बगैर लव नहीं करना चाहिए। हाँ, ऐसे अच्छा है मामा। लव में दूसरे का हेल्प कभी नहीं लेना चाहिए। ये अच्छा है मामा। मेरी गर्लफ्रेंड आई है ना, कोई रकम है तो दे जाओ।
मुर्गी राजा।
कैदी नंबर 150, तेरे लिए अच्छी खबर है।
क्या सर, क्या आप मुझे कैदी नंबर वन का अवार्ड देने वाले हैं?
अरे नहीं नहीं, आपका लक इतना भी अच्छा नहीं है। आपके सेल में एक और आदमी आ रहा है।
आहा, मेरे लिए अकेला रहना यहाँ इतना मुश्किल है और आपने मुझे इतनी प्यारी खुशखबरी सुनाई है। खैर कौन आ रहा है?
कैदी नंबर सात सौ छियासी बड़ा फ़ेमस है जी।
ये क्या अन्याय हुआ सर? आपने मुझे एक नॉर्मल नंबर 150 दिया, लेकिन आपने उसे फेमस के रूप में कैदी नंबर सात सौ छियासी दिया। ये तो बहुत गलत बात है।
यदि तुम ऐसे ही बकवास उस कैदी के सामने भी करने लगे ना तो तुम्हारी चटनी बना देगा वो, समझे? खैर मैं बता रहा हूँ कि वो जेड प्लस सुरक्षा के साथ आ रहा है, तो दस मिनट में यहाँ पहुँच जाएगा। तुम अपना ध्यान रखना, समझे?
वाह वाह, पुलिस इसे इतनी सुरक्षा दे रही है, क्या वो सच में मुझसे ताकतवर है, हैं? <laughs> क्या सर आप जेल में मुर्गा ला रहे हैं? क्या हम दोनों के लिए आप चिकन बिरयानी बनवाने वाले हैं? अबे तेरी जात का भेजा मारू मुर्गे।
अरे मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ना कि ये कैदी बड़ा खतरनाक है, तुम्हें अपना ख्याल रखना है। वो कैदी नंबर सात सौ छियासी यही मुर्गा है, इसका असली नाम ए वन मुर्गी राजा है।
तो ये सबसे बड़ा कैदी, अरे मैंने चोरियाँ करने में शतक बनाया है, क्या ये मुझसे भी बड़ा वाला है?
अरे तुम पागलों जैसे चोरी चोरी चिल्ला रहे हो, ये तो खुद मर्डर करके आ रहा है।
ओ मर्डर! तभी इसने अपनी चोंच से मेरे हाथों में इतना जोर का झटका मारा था।
अभी सिर्फ ट्रेलर दिखाया है, ज्यादा होशियारी करने पे मैं पिक्चर भी दिखाऊंगा। उसके बाद आप भी एक पर कटे मुर्गे की तरह फड़फड़ फड़फड़ाओगे।
अरे इसकी बात सुन के तो मैं डर गया। मुझे एक गिलास पानी दे दो।
और मेरे को जूस।
मुझे पानी और मुर्गे को जूस, ऐसी बकवास लाइफ तो मैंने कभी सोची भी नहीं थी सपने में।
आप लंच में क्या मंगाना चाहते हैं?
कितने दिनों बाद आज मुझे ऑर्डर करने को मिलेगा। चिकन बिरयानी मंगा दो। क्या सर, इसने तो फिर मेरा खून निकाल दिया।
हम्म, अगर आप मुर्गे के सामने चिकन बिरयानी की बात करेंगे तो आपको इनाम तो नहीं मिलेगा। और मैं आपसे नहीं इससे ऑर्डर मांग रहा था।
एक बार बकरी ने मेरी बड़ी बेइज्जती करी थी, तो अब मुझे बकरियों से नफरत है, तो आप मुझे मटन बिरयानी ला कर दें।
मुझे लगता है किसी इंसान ने तो इस मुर्गे का कुछ नहीं बिगाड़ा होगा, लेकिन उसने चिकन बिरयानी जरूर मांगी होगी। छी छी, मुर्गा तो मटन बिरयानी खा रहा है और मैं सांभर चावल खा रहा हूँ। एक सीनियर कैदी को क्या मिल रहा है? वाह, काजू बादाम ड्राई फ्रूट्स। मैंने तो अपने जीवन में इन सब का स्वाद भी नहीं देखा। मुर्गे राजा, कुछ मुझे भी खिला दो प्लीज।
अरे तुम बाहर निकलोगे तो फिर से चोरियां करोगे, लेकिन मैं बाहर जाऊंगा तो लोगों को मारूंगा, युद्ध करूंगा, इसलिए मुझे ये बादाम पिस्ता काजू की जरूरत है। मूर्ख इंसान।
आप इस मुर्गे को कहाँ ले जा रहे हैं सर? मैं भी चलूं?
हम्म, इतनी गर्मी का मौसम है ना, इसलिए हमें हाई कमान से ऑर्डर मिला है कि इस मुर्गे को बाहर घुमाया जाए, तो इसे बाहर घुमाने ले जा रहे हैं।
वाह, मैं मतलब गर्मी से मर भी जाऊं तो चलेगा, लेकिन मुर्गे को कुछ नहीं होना चाहिए। क्या मुर्गी राजा, आप तो सोते हुए आदमी को भी नहीं छोड़ रहे।
तुम अपने खर्राटे बंद करो।
खर्राटे के बिना तो नींद नहीं आती मुझे।
तेरे खर्राटे से मुझे नींद नहीं आ रही है।
धन्यवाद इतनी इज्जत देने के लिए। अब तो मैं रोक लूंगा खर्राटे। Good night. क्या भाई सुबह से चिल्ला रहे हो आप?
मुर्गा सुबह सुबह ही आवाज लगाता है, दिन में या रात में नहीं।
पहले तो मैं पूरी रात टिकटॉक वीडियो देखता था और मज़ा लेता था और सुबह लेट उठता था, तब तो तुम मेरी नींद उड़ा देते ना।
अरे तुम टिकटॉकियों का क्या होगा, अगर तुम्हें कहीं लड़ने भेज दिया जाए तो तुम तो पहले ही पंच में आउट होके आ जाओगे। अरे जल्दी उठ के व्यायाम करोगे तो कुछ अच्छा होगा।
आप उठ गए, जल्दी से नाश्ता कर लीजिए, हमें कोर्ट जाना है फिर।
मुझको सादा उपमा मिल रहा है और इसको स्पेशल नाश्ता मिल रहा है। क्या अन्याय है सर। अरे ऐसा लगता है जैसे ये कोई पुण्य का काम करके आया है यहाँ पर।
ए वन फिफ्टी के दी, तेरे को एक बात बताता हूँ, कोर्ट में बहस करने के लिए तेरा अभी तक कोई वकील नहीं आया है, लेकिन इस मुर्गे के लिए दिल्ली से एक मशहूर वकील फ्लाइट से आ रहा है। इससे कुछ समझ में आ रहा है तुझे?
फिर तो मैं ये सादे उपमे के लायक भी नहीं हूँ सर।
तो अभी क्यों रो रहे हो तुम?
अगले जन्म में मैं आदमी नहीं बनना चाहता, मुर्गा ही बनना चाहता हूँ सर।
वाह, ये तो शुभ हुआ। तेरी बात सुन के तो मुर्गा चिल्ला रहा है, मतलब पक्का तू तो अब अगले जन्म में मुर्गा ही बनेगा।
ए पुलिस, मेरे कुकड़ू कुक का ये मतलब नहीं है, ये दस हजार बार भी मुर्गा बन जाए तो मेरे जैसा मर्द नहीं बनेगा। तो इसे बोले कि दिन में सपने ना देखे।